नमस्कार नेशन न्यूज देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ उतकर इश्कुमार पूरे भारत में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या एक करोर से पार हो गई है वहीं केंद स्वास मंत्री डॉक्टर हश्वर्धन ने एक इंटर्व्यू में कहा है कि बिहार और पूरे स्वास मंत्री का कहना है कि वैक्सिनेशन के मामले में भारत किसी बी देश से पीछे नहीं है नए साल के शुरुवाती महीने में वैक्सिनेशन लगना शुरू हो जाएगा News Agency ANI को दिये इंटर्व्यू में स्वासमंत्री हश्वर्धन ने कहा है कुछ महीने पहले देश में कोरोना वारस के 10 लाग संक्रिये मामले थे, अभी देश में करीब 3 लाग संक्रिये मामले है, कोरोना वारस के 1 करोर मामले में से 95 लाग से जादा मामले ठीक हो चुके है, हमार 20 करोर लोगों को वैक्षिनेशन दी जाएगी, उनमें 1 करोर स्वास्ट करनी, 2 करोर फ्रंट लाइन वर्कर, 50 साल से अधिक उम्र के 26 करोर लोग और 50 साल से कम उम्र के 1 करोर लोग होंगे जिनको कोई बिमारी है, तो इस खबर के सामने आते ही, लोगों में काफी उत्सा है, लोग जल्दी से जल्दी कोरोना वैक्षिनेशन का वैक्षिन टिका लेना चाहते हैं और स्वस्थ होना चाहते हैं, फिलाल खबर में सिर्फ इतना ही, अब हमारे साथ बने रहें और देखते रहें नेशन न्यूज, थन्यवाद